हेलो फ्रेंड्स, Himalayan Tadka में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे aloo matar ki sabji बहुत ही ऑथेंटिक तरीके से। ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनके तैयार होती है। यकीन मानिए, एक बार आप इसे बनाओगे तो बार-बार बनाने का आपका मन करेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो मैं बताऊंगी आपको कि इसे किस तरह से बनाएंगे। इसे बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई लेनी है। सबसे पहले तो कढ़ाई में हमने एक लीटर पानी लिया है। पानी काफ़ी अच्छे से गर्म है। गर्म पानी में हमने एक चम्मच यहाँ पे शुगर ऐड कर लेनी है। शुगर के साथ ही हम इसमें एक चम्मच सॉल्ट भी ऐड कर लेंगे। अब क्या करना है, हमने आ, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर और दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है मैंने। इनको भी हमने गर्म पानी में ऐड कर देना है। तो इस तरह से एक एक करके प्याज और टमाटर को हमने पानी में ऐड कर देना है। और इसी के साथ मैंने लिए हैं एक कप मटर। तो मटर को भी यहीं पे हमने इसमें ऐड कर देना है। तो इस प्रोसेस को ब्लांचिंग कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो सब्जियों का टेस्ट होता है, कलर होता है, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस वाली ट्रिक को आप अप्लाई करें। तो अब देख सकते हो कि सब्जी में बहुत ही बढ़िया से उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद क्या करेंगे, हम सब्जी को बस दो मिनट और कुक करेंगे। दो मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अपने टमाटर, प्याज और जो मटर है इन्हें एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल देंगे। दो मिनट हो चुके हैं, तो चलिए गैस की फ्लेम बंद कर लेते हैं। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे प्याज का और टमाटर का फाइन पेस्ट रेडी कर दिया है और जो मटर है, मटर को मैंने एक प्लेट में ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब हमने एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल काफ़ी अच्छे से गर्म है। ऑयल में हमने जो हमने आलू यहाँ पे काट के रखे हैं, चार मीडियम साइज़ के आलू को मैंने पहले से ही काट के रख दिया था। इन्हें हमने दो से तीन मिनट चलाते हुए यहाँ पे फ्राई करना है। देखिए हमारे जो आलू है इनमें एक बहुत बढ़िया से लेयर आ चुकी है, बढ़िया से लेयर आ चुकी है और ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल देते हैं। हमारे जो आलू है ये 80% पक चुके हैं, बस थोड़ी सी कसर रहती है इनमें। अब क्या करना है कि हमने बचे हुए तेल में तड़का रेडी करना है। तड़के के लिए पाँच काली मिर्च, चार लौंग, दो बड़ी लाल मिर्च सूखी हुई, एक टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची काले वाली, एक हरी इलायची और दो तेज़ पत्ता। खड़े मसालों का इस सब्जी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, तो ज़रूर यहाँ पे इनको यूज़ करें। अब डालेंगे इसमें एक चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे को बढ़िया से चटकने देते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच लहसुन। लहसुन को भी हमने चलाते हुए भुनना है जब तक कि इसमें एक गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए, तब तक हम इसे भून लेंगे।
देखिए, लहसुन में गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज का जो हमने पेस्ट रेडी किया है। कर लेते हैं इसे बढ़िया से मिक्स। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का इस सब्ज़ी में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, ज़रूर ऐड करें। चलाते हुए इसे भी एक मिनट बढ़िया से भून लेते हैं ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब इसमें एक चम्मच हम बेसन ऐड करेंगे। बेसन को भी एक मिनट चलाते हुए भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो भी निकल जाए। बेसन का इस सब्ज़ी में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है, तो ज़रूर यहाँ पे बेसन ऐड करें, बहुत ही बढ़िया इससे सब्ज़ी हमारी बनेगी। तो बेसन को भी चलाते हुए हमने एक मिनट पका लिया है। अब यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच जो हल्दी पाउडर है वो भी हमने यहाँ पे ऐड कर देना है। इसी के साथ इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ में ही डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तीनों को बहुत बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं और गैस की फ्लेम हमारी पूरे के पूरे प्रोसेस पे मीडियम ही रहेगी। मीडियम फ्लेम पे हमने इन्हें चलाते हुए बढ़िया से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। जो टमाटर का हमने पेस्ट रेडी किया है वो भी हमने यहाँ पे इसमें ऐड कर देना है। बढ़िया से कर लेते हैं मिक्स। तो यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा इन्हें नहीं पकाना है क्योंकि ये पहले से ही पके हुए हैं। इसमें स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देते हैं। नमक डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, गर्म पानी ही ऐड करें। पानी डालने से क्या होगा कि जो हमारे मसाले हमने इसमें डाले हैं, एक तो वो जलेंगे नहीं और हमारी जो ग्रेवी है, ग्रेवी में उनका जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया से खुल के आएगा। तो मसाले ऐड करने के बाद थोड़ा सा पानी ज़रूर ऐड करें। चलाते हुए एक मिनट इसे पका लेते हैं। एक मिनट हो चुका है। अब क्या करना है कि जो हमने आलू शैलो फ्राई किए हैं वो भी हम इसमें डाल देते हैं ग्रेवी में। थोड़ा सा मिक्स करेंगे और यहीं पे हम इसमें ऐड करेंगे मटर। आलू और मटर हमारे पहले से ही पके हुए हैं, ये हाफ डन है। बस थोड़ा सा हमने इन्हें और पकाना है, बहुत थोड़ी सी कसर इनमें बाकी है। तो बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बनके रेडी हो जाती है। बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं सब्ज़ी को। आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट हमारी सब्ज़ी बन बन रही है। तो ज़रूर इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान में रखते हुए सब्ज़ी को आप बनाएँ। और अब इसमें गर्म पानी ऐड कर लेना है। पानी आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कि किस तरह की ग्रेवी आपको पसंद है अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे पानी ऐड करें और गर्म पानी ही ऐड करें। पानी डालने के बाद ढक्कन लगा के पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देते हैं।
पाँच मिनट हो चुके हैं। हमारी सब्जी से बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है। इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। aloo matar ki sabji में अक्सर देखा जाता है कि आलू और मटर बिल्कुल अलग-अलग बिखरे बिखरे से रहते हैं, लेकिन हमने जिस तरीके से ये बनाई है ना, बिल्कुल आप देख रहे हो परफेक्ट बाइंडिंग हमारी सब्जी में आई है। बिल्कुल ढाबा स्टाइल हमने इसे बनाया है। बस छोटी-छोटी चीज़ों को आपने ध्यान में रखना है। बिल्कुल लास्ट में हमने एक चम्मच यहाँ पे गरम मसाला भी ऐड कर लेना है, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और खूब सारा डालेंगे इसमें धनिया। धनिया डालने के बाद बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। हरा धनिया ज़रूर डालें, विंटर में मार्केट में खूब सारा हरा धनिया आता है, तो हरे धनिया से बढ़िया फ्लेवर आता है दाल सब्जी में, खूब सारा ऐड करें। तो देखिए हमारी जो सब्जी है बहुत ही बढ़िया बनी हुई है। तो आप एक बार ज़रूर विंटर में इस तरह की सब्जी ट्राई करें। यकीन मानिए एक बार अगर आप बनाओगे तो आपका बार-बार बनाने का मन करेगा। देखिए बहुत ही परफेक्ट बनी है। अब क्या करना है, ढक्कन लगा के दो मिनट इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देते हैं। दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा लेते हैं। सब्जी में जो हमने हरा धनिया और गरम मसाला डाला था, उनका जो फ्लेवर है वो सब्जी में बहुत ही बढ़िया से रच चुका है। बहुत ही बेहतरीन इसकी खुशबू आ रही है। बहुत परफेक्ट रेडी हुई है हमारी सब्जी। तो चलिए मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखा लेती हूँ। ये देखिए, देखने से ही मुंह में पानी आ रहा है। बनी है ना एकदम परफेक्ट हमारी सब्जी। आपकी सब्जी भी बहुत ही बेहतरीन बनेगी, बस इसी तरीके से बनाइएगा और अपनी फैमिली के साथ ज़रूर इंजॉय करें इस सब्जी को बना के। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।